अप्रोच का एक मीनिंग और होता है कि इससे बात करना है बात भी किस प्रकार की करना हो कि आप उससे कह रहे हैं भहिया ये काम कर दो उससे कुछ कह रहे हैं कि तुम मुझे ये चीज दे दो या फिर आप उससे कोई चीज मांग रहे हैं या तुम से कुछ काम करने के लिए कह रहे हो और आप उससे अप्रोच कर रहे हो कि ताकि वो कोई काम कर दे या कोई चीज आपको दे दे जैसे कि भी आई अप्रोस्ट आई अप्रोस्ट यानि मैंने बात की हाँ पेसका मतलब बात की बहिए मैंने सुछे बात की आप्रोस्ट किस से बात की मैंनों आप्रोस्ट निशान सर आये प्रोस्त, निशान सोर। किछी ने बात कीवाने निशान से यहाँ पे इसका मतलब है मैंने उन्से कुछी मागने के लिए उनसे बात की यहां पर अप्रोच को तब बात करना होता है जब भी आप किसी विक्ति को अप्रोच करते हैं तो या तो आप उससे कोई चीज मांग रहे हैं या उससे कोई काम करने ने कह रहे हैं तो मैंने निशान सर से बात की I approach Nishan Sir for Filmora मैंने उन से Filmora मांगने के लिए बात की I approach Nishan Sir for his help मैंने निशान सर से बात की उनकी मेरत मांगने के लिए I approach Nishan Sir for his mic को मेरे पास mic नहीं था YouTube वीडियो बनाने के लिए तो I approach Nishan Sir for the mic ऐसी मेरे माई की वीडियो की quality अच्छी नहीं मैंने आपने के लिए माई की वीडियो की quality बहुत अच्छी तो मैंने आई अप्रोष निशान सर for the mobile तो आपने किसी को भी आप्रोश को किसी मागने के लिए तो आप बोलेगे I approach जैसे आपके exams are exams approaching right अब आके पास श्यवानी मॉडल पे पढ़नी है शनमें चेशिवानि नबाद शनुद्ध तो आप अपहे दोस्टे पास गई आपस बात करने शनुद्ध मांगई तो वे का रहते हैं कियों वी जर के मैंने अपने दोस्ते बात की यहाँ पर अप्रोच का मतलब होता है बात करना बात करना दो चीज़ों के लिए बात कर सकता है कोछी मांगने के लिए या कोई काम करने के लिए जैसे अपने मैंने दोस्ते लाप्टोप मांगने के लिए बात की I approached my friend for the laptop ऐसे अगर पैसे नहीं थे आप में दोस्ते पैसे मांगने के लिए बात की I approached my friend for money तो ये तो होगी खोची मांगने के लिए I approached Nisan sir for money I approached Nisan sir for money I approached Nisan sir for money I approached Nisan sir for the mic और किसके बात की मैंने उनसे software मांगने के लिए बात की I approached Nisan sir for the software I approached Nisan sir for the software ये तो होगी आपने कुछ नहीं मांगी एक होता है आपने उनसे बात की मगर कोई काम करने के लिए कोई काम करने के लिए तो I approached जिससे भी बात की आपको उसका नाम आएगा तो मैंने बात की जिससे बात की उसका नाम और किस काम करने बात की उस काम को टू से जोड़ेगा और action की first form तो मैंने निशान sir से बात की ये काम करने के लिए भी ये काम करतो हूं मजे एक काम करने दो I approached Nishan sir I approached Nishan sir to do my work मैंने निशान sir से बात की मेरा काम करने के लिए मैंने निशान से बात की वीडियो अडिट करने के लिए तो अप्रोस निशान sir to edit my video ऐसे ही मैंने मेरे पास माइक नहीं था तो मैंने निशान से बेखर दो माइक अना माइक खर दो यार तो I approached Nishan sir to buy a माइक I approached Nishan sir to buy a माइक ऐसे मैंने उन से कैमरा आर्ज़ करने के लिए बात की I approached Nishan sir to arrange a camera तो दो चीज होगी कोई चीज मांगनी है तो फोर लगा के चीज का नाम आ जाएगा कोई नाम और तो I come जैसा आप फिर से पता को I approached Nishan sir to buy a camera बेलकुल to buy a camera इसमे आप पे एक्षन आगिए बाई मैं Nishan sir से बात की camera खरने के लिए मांगने के लिए तो जाएगा 4 I approach Nishan sir for camera यहाँ पर होगे इसका मतब camera मांगने के लिए बात की और यहाँ पर उनसे camera करने के लिए अप्रोच किया बात की तो दो चीजों मैं यह अंदर है यहाँ पर 2 लगा के action आएगा 4 लाएगे जिसका नाँ आएगा तो approach मतब बात करना होता है की से कोच नी मांगने के लिए या कोई काम करने के लिए कहना right my dear friends so I am sure you may have understood the uses of approach right so it's enough for today and thanks for watching my video please comment it, like it, share it and subscribe thank you very much thank you